जब किसी वाक्य में में का सेंस आए तो किस तरह से in का प्रयोग किया जाता है, ये बात हम इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से समझेंगे। विद टाइम, समय के साथ, विद प्लेसेस, जगह के साथ, in और इनसाइड द ऑब्जेक्ट्स, वस्तुओं में या वस्तुओं के अंदर, एक के बाद एक हम इन्हें समझें। देखिए, in में समय के साथ किस तरह से प्रयोग होता है। दो साल में, जब किसी वाक्य में आता है दो साल में, in टू इयर्स, दो दिन में, in टू डेज, 2006 में, in 2006, 2016 में, in 2016, गर्मियों में, in समर्स, सर्दियों में, in विंटर्स, किसी महीने में बात करें, जनवरी में, in जनवरी, मार्च में, in मार्च, या इसी तरीके से अगर हम कहें सुबह, सुबह में या सुबह को, फर्क इससे नहीं पड़ता कि आप बोलें कि सुबह को मैं पार्क में घूमता हूं या सुबह में मैं पार्क में घूमता हूं, या में या को कुछ भी ना लगाएं। सुबह को बोलेंगे in द मॉर्निंग, दोपहर को बोलेंगे in द आफ्टरनून, शाम को in द इवनिंग, और रात के लिए आप यूज करते हैं in द नाइट। हाँ, एक बात गौर करने वाली है कि रात के लिए आप एट का प्रयोग भी करते हैं, लेकिन तब आप द नहीं लगाते, तब आप सीधे कहते हैं एट नाइट। तो या तो आप कह सकते हैं in द नाइट और आप ये कह सकते हैं एट नाइट। एग्जाम्पल्स देखते हैं। मैं जनवरी में पैदा हुआ, I was born in January. वो 2015 में घर आएगा, he will come home in 2015। Ayansh आधे घंटे में निकलेगा, समय के साथ आधे घंटे में। Ayansh will leave in half an hour. इसी तरह से in का प्रयोग कब प्लेसेस के साथ किया जाता है, जगहों के साथ। जब में आए तो किस तरह से देखिए, भारत में in इंडिया, देहरादून में in देहरादून, होटल में in होटल, पार्क में in पार्क। देखिए आपके सामने स्क्रीन में लिखा है एक्सेप्ट स्मॉल प्लेसेस, छोटी जगहों के साथ in की बजाय एट का प्रयोग अक्सर किया जाता है। जैसे घर में, आप कहते हैं घर में, घर एक छोटा सा एनक्लोज्ड स्ट्रक्चर है, घर में एट होम, बस स्टैंड में एट बस स्टैंड। देखिए एट और in का प्रयोग किस तरह से किया जाना है ये बात और बेहतर आप समझेंगे जब आप एट के वीडियो लेक्चर को देखेंगे। और साथ ही साथ जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे इंग्लिश सीखने के अपने सफर में, आप न्यूज़पेपर्स पढ़ते हैं, आप न्यूज देखते हैं, टेलीविजन में इंग्लिश मूवीज देखते हैं, जैसे जैसे फॉर्मेशंस आपके सामने आते जाएंगे आप खुद ब खुद समझ जाएंगे कि कहां पर एट का यूज करना है और कहां पर in का। इसका कोई स्टैंडर्ड रूल नहीं होता हर बार, अक्सर अपवाद होते हैं। जैसे घर में तो एट होम हमने यूज किया क्योंकि होम के साथ एट का ही यूज किया जाता है, in नहीं आप लगाते। बस स्टैंड में एट बस स्टैंड।
इसी तरह से देखिए एग्जाम्पल है, मैं दिल्ली में रहता हूं, I live in Delhi. मैं बैंक में काम करता हूं, I work in a bank. वो अमेरिका में पढ़ाई करेगा, he will study in America. इसी तरह से in का प्रयोग कब ऑब्जेक्ट्स के साथ किया जाता है। देखिए किसी ऑब्जेक्ट में या किसी ऑब्जेक्ट के अंदर। ऑब्जेक्ट में बोला तो जैसे मान लीजिए मैं कहूं मोबाइल में, अब मोबाइल भी तो एक ऑब्जेक्ट है, मोबाइल में, हाँ मोबाइल के अंदर एक सॉफ्टवेयर है जिसमें कुछ गाने हैं, तो गाने मोबाइल में हैं, तो मोबाइल एक ऑब्जेक्ट है, मोबाइल में बोला तो in द मोबाइल। और इसी तरह से जैसे मैं कहूं कि एलमिरा में, अलमारी में, तो एलमिरा में, एलमिरा एक एनक्लोज्ड स्ट्रक्चर है जो चारों तरफ से बंद है, उसके अंदर, तो in द एलमिरा। इस तरह से आप इसे समझ सकते हैं। उदाहरण देखिए, मैंने कंप्यूटर में फोटो देखी, कंप्यूटर एक ऑब्जेक्ट है, कंप्यूटर के अंदर फोटो, कंप्यूटर के अंदर फोटो फिजिकल फॉर्म में रखी नहीं हुई है, लेकिन कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर है उसमें फोटो है, तो ऑब्जेक्ट में है, दैट्स इट। आप ये ना समझिए कि ऑब्जेक्ट के अंदर कोई, कंप्यूटर के अंदर फिजिकली कोई फोटो नहीं पड़ी हुई है जिसे आप देख रहे हैं। मैंने कंप्यूटर में फोटो देखी, I saw the pic in computer. ये गाना तुम्हारे मोबाइल में है, this song is in your mobile. हमने ये किताब में पढ़ा, कहां पढ़ा? किताब में। किताब एक ऑब्जेक्ट है, उसमें पढ़ा, we read it in the book.